जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, नवरात्रि में हो रहे हैं आपके साथ ये अनुभव, तो आपके शरीर में माता बैठ चुकी है, उनसे अब आपको बात कैसे करनी है। जी हाँ भक्तों, अगर आप लोगों को नवरात्रि में हो रहे हैं ये अनुभव, जो जो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगी, तो आप समझ लो कि आपके शरीर में माता बैठ चुकी है। अब चाहे आप किसी भी माता की पूजा पाठ करते हो, काली माता हो, दुर्गा हो, कोई भी देवी हो, ये जो नवरात्रे होते हैं ये देवी माता के ही होते हैं और इन्हीं नवरात्रों में देवी माता अपने भक्तों को, जिन भक्तों को माता खुद चुनती है, उन्हीं भक्तों को माता देती है हर तरह के अनुभव, संकेत और अपने दर्शन। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ इस तरह के अनुभव बताऊंगी जिन अनुभवों से आप समझ सकते हैं कि आपके शरीर में माता ने कितनी तरह से विराजमान हुई है, कितनी तरह से आपके शरीर में बैठी है, पूरी तरह से बैठी है या नहीं। सब कुछ आपको वीडियो के माध्यम से ही पता चलेगा। लेकिन आपको करना क्या है, वीडियो को देखना है लास्ट तक। अगर आप लास्ट तक देखेंगे तभी आपकी समझ में आएगा, अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखोगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचेगी। तो नवरात्रों के दिन चल रहे हैं, आज छठवां नवरात्रा है और पहले नवरात्रे से लेके छठवें नवरात्रे तक, मतलब अष्टमी तक, अगर आपको कभी भी हो रहे हो ये अनुभव, आपके साथ ये अनुभव हो रहे हो, तो आप समझ लेना कि आपके शरीर में माता काली बैठ चुकी है। अब उनसे बात आपको कैसे करनी है वो भी मैं बताऊंगी। तो जी पहला अनुभव है, अगर आप लोगों को पूजा के समय उबासी आ रही है या खांसी आ रही है तो समझ लेना कि आपके शरीर में माता भर रही है। भर रही है समझते हैं, शरीर में आप लोगों के पूरी तरीके से भर रही है माता और वो बैठ चुकी है, उन्होंने अपना प्रवेश कर लिया है, तभी आपके साथ होने लगेंगे पूजा के समय ये अनुभव। दूसरा अनुभव, जब आप माता के मंत्र जपते हैं, मंत्र जपते समय क्या होता है, जब माता का ध्यान करते हैं तो आपके माथे में चींटियाँ काटेंगी। चींटियाँ जैसे कि गुलगुली सी आपको महसूस होएगी, जहाँ पे हम तिलक लगाते हैं सेम वही जगह पे। अगर आपके साथ ये चीज़ हो रही है तो समझ लो कि आपके शरीर में माता बैठ गई है, तभी आपके साथ ये चीज़ें होने लगेंगी।
तीसरा अनुभव, जिस व्यक्ति के साथ पूजा के समय ऐसा लगता है कि उसके आसपास कोई खड़ा है, कोई बैठा है, जब वो पूजा करता है और जैसे देखता है वो पीछे मुड़ के तो कोई भी नहीं होता। इस तरह की परछाई अगर आपको दिख रही है किसी भी चीज़ की तो आप उसे गलत मत समझना। वो माता ही है जो आप लोगों को इस तरीके के दृश्य अनुभव कराएगी, जिससे कि वो आपको ये दिलाएगी याद कि वो आपके शरीर में बैठ चुकी है। जो जो लोग माता को शरीर में बुलाना चाहते हैं, उन्हीं के शरीर में माता प्रवेश करती है। तो चौथा जो अनुभव बताने जा रही हूँ, जब आप मंत्र जाप करते हो, मंत्र जाप करके उठते हो तो आपके साथ क्या होता है, आपको ऐसा लगता है जैसे कि आपके शरीर जो है वो पूरी तरीके से टूट चुका है। आपके दोनों पैर बिल्कुल काम नहीं करते, सुन्न पड़ जाते हैं और दोनों पैरों में गुलगुली चींटियाँ काटने लगती है। इस तरह से आपके साथ होता है। जब आप उठते हो तो ऐसे आपको धुंधला धुंधला सा दिखाई देता है। अगर ये अनुभव आपके साथ हो रहे हैं तो ये आपको शक्ति के अनुभव मिल रहे हैं। माता काली जिसके शरीर में बैठ जाती है, सिर्फ उसी को ये अनुभव होने लगते हैं। अब जो जितने भी देवियों के भक्त हैं, चाहे दुर्गा माता के किसी भी देवियों के भक्त हों, जिनके साथ देवी माता जिनके शरीर में बैठ जाएगी उन्हीं को होंगे ये अनुभव। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप लोगों को माता से कैसे बात करनी चाहिए। तो देखिए, माता से बात करने के कई तरीके होते हैं, लेकिन जो मैं तरीका बता रही हूँ आप इसका इस्तेमाल करें, इससे जल्दी माता आपके सामने प्रकट होती है। तो जी अब आपको करना क्या है, एक खुली जगह पे बैठना है, जैसे आपकी छत हो, ऊपर से आसमान दिखता होना चाहिए। आपको अपना लाल कपड़े का आसन बिछाना है। आसन बिछा के अपने पास में दो अगरबत्ती लगानी है। दो अगरबत्ती लगा के एक छोटा सा सरसों के तेल का दिया अपने पास जला लेना और जी बैठ के माता का ध्यान करना। जो मंत्र आप नवरात्रों में जपते आए हैं, चाहे वो माता के बीज मंत्र हो या आपके गुरु ने दिए हो, उन्हीं का आपको इस्तेमाल करना है। इकतालीस बार मंत्र बोल के आप माता का ध्यान करो। जैसे ही आप इकतालीस बार आपके मंत्र पूरा होगा, उसी समय माता आपकी आंखों में आकर उतर जाएंगी और सामने आपको दिख जाएंगी। सिर्फ आपको ही दिखेगी और किसी को नहीं दिखेगी, चाहे आपके पास कितने भी व्यक्ति क्यों ना बैठे हो। अब सामने आके जब माता आपको दिखेगी, उसके बाद से आप जो भी बात करना चाहते हैं अपने लिए, अपने घर परिवार के लिए, किसी के लिए भी, आप माता से इसी तरीके से बात कर सकते हैं जैसे मैंने अभी आपको बताया है। अब आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना जिन लोगों को ये अनुभव, ये चीज़ें जिनके साथ नवरात्रों में हुई है। तो चलिए भक्तों, हम मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं जल्द से जल्द पूरी करें। खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार। जय माता काली, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।